तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2022 में आई मूवी दमन को। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 9.2 आउट ऑफ 10, जो कि मूवी के हिसाब से काफी सही है। मैं मूवी को एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे लाल कलर से लिखे सब्सक्राइब को दबाकर ग्रे कर दें। इससे आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और आने वाली वीडियोस को देख पाएंगे। और जिन्होंने पहले से ही सब्सक्राइब करा हुआ है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग ऐसे ही चैनल से जुड़े रहिए, मैं आपके लिए वीडियोस लाता रहूंगा। और मुझे थोड़ा और करीब से जानने के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक अकाउंट को भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मूवी की शुरुआत में हम सिद्धार्थ नाम के एक लड़के को देखते हैं जो कि पेशे से डॉक्टर होता है और उसकी पहली पोस्टिंग हुई थी उड़ीसा में बसे मलकनगिरी जिले से कटे हुए एक पिछड़े गांव जनबाई के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में। सिद्धार्थ ने अपनी एमबीबीएस की डिग्री भुवनेश्वर से प्राप्त की थी और सरकार के नियम के मुताबिक हर किसी की पहली पोस्टिंग ग्रामीण क्षेत्र में की जाती है। तो सिद्धार्थ की भी ये पहली पोस्टिंग थी जहां वो चीजों को सीखने जा रहा था। वो बस के द्वारा एक जगह पहुंच जाता है, लेकिन वहां से भी उसे और आगे जाना था, जिसके लिए सिर्फ एक जीप ही जाती थी। तो वो जल्दी से उसमें सवार हो जाता है। फिर जीप भी अपने गंतव्य पर पहुंच जाती है, लेकिन उसे और आगे जाना था, जहां जाने के लिए जीप नहीं नाव लेनी पड़ती थी, क्योंकि जनबाई जाने के लिए कोई सड़क ही नहीं थी। सिद्धार्थ नाव में सवार होकर थोड़े बहुत कष्ट उठाते हुए कैसे भी करके जनबाई स्वास्थ्य केंद्र पहुंच जाता है और वहां उसकी मुलाकात होती है रवि नाम के लड़के से, जो कि उस स्वास्थ्य केंद्र का फार्मासिस्ट होता है। वहां पर एक नर्स भी थी जिसकी शादी थी, तो वो छुट्टी पर थी और अगले दिन काम पे आने वाली थी। सिद्धार्थ थक हार के कुर्सी पर बैठ जाता है और फिर चारों ओर अपनी नजरें घुमाता है तो पाता है कि कमरा पूरा सीलन से भरा हुआ है और हालत पूरी खस्ता है। जनबाई गांव उड़ीसा के एकदम कटे हुए एरिया में आता था। समझ लीजिए कि वहां से सबसे पास के शहर जाने के लिए पहले पैदल चलना होता था, फिर नाव से नदी पार करनी होती थी, फिर उसके बाद जीप से सफर करना होता था, तब जाके कोई छोटे से शहर में पहुंच सकते थे और फिर वहां से सफर करके किसी बड़े शहर में जा सकते थे। जनबाई की तरह वहां पर एक सौ इक्यावन गाँव और थे जो कि थे तो भारत देश में ही, पर एकदम कटे हुए थे कि ना तो वहां जाने के लिए सड़क थी, ना ही कोई व्यवस्था जिससे कि जीवन मजे से गुजर सके। वहां पर मोबाइल नेटवर्क भी नहीं आता था क्योंकि टावर ही नहीं लगे थे। तो अब आप समझ जाइए कि कितना पिछड़ा हुआ इलाका है ये। स्वास्थ्य केंद्र से थोड़ी ही दूर सिद्धार्थ को अपना क्वार्टर मिला था, जो कि किसी भूतिया घर से कम नहीं था, पर रहना तो उसे वहीं था, इसलिए अपना मन मारकर वहीं अपने आप को व्यवस्थित कर लेता है। रात में बिजली न होने के कारण उसे गर्मी लग रही थी और जंगली एरिया होने की वजह से मच्छर भी उसका खून चूसने में पड़े हुए थे, जिसके कारण उसकी नींद भंग हो जाती है और वो घर के बाहर पड़ी बेंच में जाकर बैठ जाता है।
वो अपने उस समय को याद करने लगता है जब वो और उसके मित्र डिग्री मिलने के बाद पार्टी कर रहे थे और सभी लोग सोच रहे थे कि अब तो वो डॉक्टर बन गए हैं तो उनकी लाइफ तो सेट हो गई और खूब पैसे कमाएंगे। पर पहली पोस्टिंग तो रूरल एरिया में होती थी, तो सिद्धार्थ ने कोशिश की थी कि उसे भुवनेश्वर के आसपास का गांव मिले, पर उसकी कोशिशें बेकार रहीं और अब उसे इस गांव में आना पड़ा जो कि उसे कुछ खास भा नहीं रहा था। अगली सुबह सिद्धार्थ अपना बैग पैक करके खड़ा होता है और रवि के आते ही कहता है कि मुझे नाव के पास छोड़ दो क्योंकि मैं इस नौकरी से इस्तीफा दे रहा हूँ। रवि बताता है कि यहाँ पर एक ही नाव चलती है जिसका इंजन खराब हो गया है, तो अब नाव सीधा कल ही मिल पाएगी, इसलिए आपको कल तक इंतजार करना पड़ेगा। अब हम देखते हैं कि रात में दोनों लोग नदी किनारे बैठकर मदिरा पान कर रहे होते हैं। तभी रवि बताता है कि एक दिन मैंने देखा कि कुछ लोग नदी में बड़ा सा भगोना लेकर आ रहे हैं। मैंने भगोने में झांक कर देखा तो उसमें एक गर्भवती महिला दर्द से कराह रही थी। उसे मलकनगिरी हॉस्पिटल ले गए, लेकिन देर होने के कारण बच्चा और माँ दोनों ही मारे गए। रवि कहता है कि भुवनेश्वर और मलकनगिरी के बीच विकास का फासला उतना ही है जितना इंडिया और अमेरिका के बीच में है। नदी के पार एक सौ इक्यावन गांव और हैं और आप जितना अंदर जाओगे उतना ही ज्यादा आपको देखने मिलेगा कि वहां कोई व्यवस्था नहीं है। अगर भारत अमेरिका से 50 साल पीछे है तो मलकनगिरी 500 साल पीछे है। इस एरिया को कट ऑफ एरिया कहा जाता है और पता नहीं ये कट ऑफ एरिया इंडिया से कब कनेक्ट होगा। यहाँ पर पुल बनाने का काम उन्नीस सौ बयासी से चल रहा है, पर 33 साल बीत गए लेकिन हमारी सरकार से एक पुल नहीं बन पाया। कभी नक्सली लोग हमला कर देते हैं तो कभी बारिश का प्रकोप आ जाता है और सब काम ठप हो जाता है। नशे में अक्सर लोग ऐसे ही कई सारी सच बातें बोल डालते हैं और रवि ने भी वहां की सारी सच्चाई सिद्धार्थ के सामने बोल दी थी, इस उम्मीद से कि वहां की सारी तकलीफें सुनकर वो पिघल कर रुक जाएगा। पर सिद्धार्थ कहता है कि कल सुबह मुझे समय पर नाव के पास छोड़ देना। अब अगली सुबह सिद्धार्थ नाव पर एक कदम रखता ही है कि तभी वहां एक आदमी आकर रोते हुए कहता है कि मेरी बच्ची के अंदर भूत आ गया है, वो बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रही, उसका इलाज कर दो। वो आदमी सिद्धार्थ के हाथ पांव जोड़ने लग जाता है, जिसके चलते इंसानियत के मारे सिद्धार्थ उसकी बच्ची का इलाज करने के लिए मान जाता है। बच्ची को बहुत तेज बुखार था और शरीर एकदम कमजोर पड़ चुका था, तो उसके पिताजी कहते हैं कि इसके ऊपर भूत का साया है और हमने झाड़ फूंक वाले बाबा को दिखाया पर ये फिर भी सही नहीं हुई, तो इसे मैं आपके पास ले आया। सिद्धार्थ को ये सुनकर बहुत गुस्सा आता है कि बच्ची की इतनी तबीयत खराब है और वो उसे यहाँ लाने के बजाय बाबाओं के पास लेके गया था।
तभी वहां पर नर्स आ जाती है तो सिद्धार्थ उन्हें बच्ची का मलेरिया टेस्ट करने को कहता है जो कि पॉजिटिव आता है। सिद्धार्थ बच्ची के पिताजी के ऊपर चिल्लाते हुए कहता है कि इसके ऊपर भूत नहीं चढ़ा है बल्कि उसे मलेरिया है और अगर इसे थोड़ी और देरी से लाते तो उसकी मौत भी हो सकती थी। सिद्धार्थ बच्ची का इलाज शुरू कर देता है कि तभी उसे दीवार पर लिखे हुए कई सारे सुविचार नजर आते हैं। एक जगह लिखा हुआ था कि जहां चिकित्सा शैली का सम्मान किया जाता है वहीं मानवता का भी सम्मान होता है। वहां ये भी लिखा था कि जब हम सारी उम्मीद खो देते हैं तब डॉक्टर में ही जादुई शक्ति होती है जिसकी मदद से वो हमारी स्वास्थ्य को सही कर देता है। ऐसे ही कई सारे विचार स्वास्थ्य केंद्र की दीवार पर लिखे हुए थे जिन्हें पढ़कर सिद्धार्थ को याद आता है कि उसने इतनी पढ़ाई क्यों की और वो डॉक्टर क्यों बना, इसीलिए ताकि वो लोगों का इलाज कर सके, उन्हें नई जिंदगी दे सके और आज वो अपने ही कर्तव्य से भाग रहा था। तभी वहां बच्ची के पिताजी आकर बताते हैं कि हमारे पूरे गांव में ऐसे ही लोग बीमार हैं और सब सोचते हैं कि उनके ऊपर भूत का साया है। अगर आप हमारे गांव में आकर इलाज करके लोगों को बताएंगे तो लोग आपकी बात जरूर सुनेंगे और उन्हें सच्चाई का पता चल पाएगा कि भूत का नहीं बल्कि मलेरिया का साया है, वरना सब धीरे धीरे मरते चले जाएंगे। सिद्धार्थ की अब आंखें खुल जाती हैं और वो अब जाकर समझ पाता है कि उसका औहदा क्या है। तो वो फैसला करता है कि वो नौकरी छोड़कर वापस नहीं जाएगा बल्कि मलेरिया टेस्टिंग किट लेकर गांव-गांव जाकर सभी का टेस्ट करेगा। सिद्धार्थ और रवि उस आदमी के साथ उसके गांव जाने के लिए निकल लेते हैं और कई किलोमीटर सफर करने के बाद आखिरकार गांव आ ही जाता है। वो गांव इतना पिछड़ा था कि किसी को भी जानकारी ही नहीं थी कि मलेरिया कौन सी बीमारी होती है और कैसे फैलती है। सिद्धार्थ घर घर जाकर सभी का टेस्ट करना शुरू करता है और वो आदमी इस काम में लोगों को समझाने की मदद कर रहा होता है। कुछ लोग उनको भगा दे रहे थे ये कहकर कि हमारे झाड़ फूंक वाले बाबा ही सब कुछ हैं, लेकिन सिद्धार्थ सबको समझा बुझाकर कैसे भी मनाकर उनकी टेस्टिंग कर ही लेता है। अब हम देखते हैं कि सारा काम खत्म करने के बाद अपनी थकान मिटाने के लिए सिद्धार्थ और रवि माहौल बनाकर जाम लड़ा रहे होते हैं। तभी सिद्धार्थ कहता है कि कल रात तक मुझे लग रहा था कि मैं यहाँ फंस गया हूँ और जल्द से जल्द यहाँ से निकलना चाहता था, पर उस बच्चे के मासूम चेहरे ने मुझे जाने नहीं दिया। अगर मैं चला जाता तो मैं अपने आप को कभी माफ नहीं कर पाता। यहाँ गांव वालों के पास कोई सुख सुविधा नहीं है, फिर भी कितने खुश हैं। ये लोग अगर झाड़ फूंक वालों की बातों में आना छोड़ दें तो और भी खुश रह सकते हैं। ये झाड़ फूंक करने वाले बस पैसों के लिए लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं और हम अपने डर के चलते उन लोगों तक पहुंचने से डरते हैं। रवि कहता है कि अभी तो आप एक ही गांव गए हैं और इस गांव के जैसे 150 गांव और हैं जहां लोग ऐसे ही मर रहे हैं। अब अगले दिन हम देखते हैं कि सिद्धार्थ डीएम के पास जाता है और गांव की समस्या बताते हुए कहता है कि 150 गांव के लिए सिर्फ एक ही स्वास्थ्य केंद्र है और लोग झाड़ फूंक के चक्कर में पड़कर वहां भी नहीं आते।
सिद्धार्थ समस्याओं का समाधान भी बताता है, पर डीएम साहब कहते हैं कि अभी तो तुम जवान हो, इसलिए अभी तुम जाओ और मेहनत करके काम करो, लेकिन सावधान रहना क्योंकि पहाड़ी एरिया है। अब हम देखते हैं कि सिद्धार्थ एक गांव में जाता है तो वो देखता है कि वहां कई सारे झाड़ फूंक करने वाले बाबा जमा हैं और वो लोगों के अंदर भूत बताकर उनका झाड़ फूंक कर रहे हैं। सिद्धार्थ को साफ साफ समझ आ रहा था कि उनके अंदर कोई भूत नहीं है बल्कि वो बीमार हैं, पर रवि उसे कुछ भी करने के लिए रोक देता है क्योंकि गांव वाले उन पर बहुत विश्वास करते थे, तो अगर वो कुछ करता तो सभी गांव वाले उसे ही मारकर भगा देते। रवि सिद्धार्थ से कहता है कि यहाँ रहने वाले लोगों का इन झाड़ फूंक करने वाले बाबाओं से गहरा रिश्ता है, सालों से ये लोग उन पर भरोसा करते आ रहे हैं। आप और मैं चाहकर भी उन लोगों का उन पर से भरोसा नहीं तोड़ सकते। इन बाबाओं की दवा खाकर कोई मर भी जाता है तो इन्हें फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बात इनकी श्रद्धा की है। हम अगर इनके भले के बारे में सोचेंगे तो भी ये हम पर भरोसा नहीं करने वाले, क्योंकि हम और आप तो उनके लिए परदेसी जैसे हैं। अब अगले दिन हम देखते हैं कि सिद्धार्थ सर पर गमछा बांधकर और गांव वालों के कपड़े पहनकर तैयार हो जाता है और कहता है कि अब तो मैं परदेसी नहीं लग रहा, तो अब तो गांव वाले मुझे अपना समझकर मेरी बात मान ही लेंगे। अब सिद्धार्थ गांव-गांव जाकर हर बीमार इंसान का इलाज करना शुरू कर देता है और जिन लोगों में मलेरिया के लक्षण दिखाई दे रहे थे उनका टेस्ट भी करते जा रहा था और अब उसके कदम रुकने वाले तो नहीं थे। हम देखते हैं कि सिद्धार्थ एक गांव में सभी का इलाज कर रहा होता है कि तभी वहां नक्सली आ जाते हैं और उसके ऊपर और बाकी सभी गांव वालों के ऊपर बंदूक तान देते हैं। नक्सली लोग रघु नाम के एक आदमी को पकड़ लेते हैं क्योंकि उन्हें खबर मिली थी कि उसने उनके अड्डे की जानकारी पुलिस को दी, जिसके चलते उनके चार लोग मारे गए। रघु अपनी जान की भीख मांगते हुए कहता है कि पुलिस पहले से ही तुम्हारे ठिकाने का पता जानती थी और मैंने कुछ नहीं किया, पर वो लोग उसकी कोई भी बात नहीं सुनते और उसे अपने साथ लेके चले जाते हैं। उनके जाने के बाद रवि सिद्धार्थ को बताता है कि रघु की बीवी पेट से है और उसे बहुत तेज दर्द हो रहा है, पर गांव का कोई भी इंसान नक्सलियों के डर से उसकी मदद करने को तैयार नहीं है, तो हमें ही उसका इलाज करना होगा। सिद्धार्थ उसका चेकअप करता है तो पता चलता है कि उसे बहुत तेज बुखार है और उसकी हालत वक्त गुजरते और खराब हो रही है, तो अगर उसे शहर के अस्पताल नहीं पहुंचाया तो सब कुछ खत्म हो सकता है। गांव में रहने वाले लोग मदद करने नहीं आ रहे थे, तो सिद्धार्थ एक लकड़ी में कपड़ा बांधता है और उसी में औरत को रखकर दोनों लोग उसे अपने कंधे पर उठाकर पैदल चल देते हैं। ऊबड़ खाबड़ रास्ते और पहाड़ियों और छोटी नदियों को पार करके वो लोग बड़ी नदी के पास पहुंच जाते हैं, जहां से नाव लेकर शहर जाया जाता था, पर वहां अचानक मौसम खराब होने की वजह से उन्हें नाव नहीं मिलती।
सिद्धार्थ सोचता है कि अब उसकी डिलीवरी वहीं करनी होगी, तो वो उसे स्वास्थ्य केंद्र ले जाता है और रवि, नर्स और वो तीनों मिलकर पूरी कोशिश करने लग जाते हैं सुरक्षित डिलीवरी करने की। सिद्धार्थ समझ जाता है कि अब इनकी नॉर्मल डिलीवरी तो नहीं हो सकती, इसीलिए वो ऑपरेशन करके डिलीवरी करने का सोच लेता है, ये जानते हुए भी कि उसके पास पूरी व्यवस्था नहीं है, लेकिन उसके पास यही एक रास्ता था एक जान को इस दुनिया में लाने का और दूसरी जान को बचाने का। काफी जद्दोजहद करने के बाद आखिरकार ऑपरेशन पूरा हो जाता है और खुशी की बात यह कि वो कामयाब होता है, जिसके चलते एक नन्हे से बच्चे की इस दुनिया में एंट्री हो जाती है। सभी के आंखों में खुशी के आंसू थे, क्योंकि वो पल ही ऐसा था कि सब लोग एकदम भावुक हो गए थे, क्योंकि उन्होंने आज किसी की जान बचाई थी। अब अगले दिन हम देखते हैं कि स्वास्थ्य केंद्र के बाहर गांव वालों की भीड़ लगी होती है, जिसमें कि रघु और उसकी बीवी भी शामिल होती है। रघु सिद्धार्थ के सामने हाथ जोड़ते हुए उसे शुक्रिया कहता है कि उसने उसकी पत्नी और बच्चे की जान बचाई। वो बताता है कि जंगल में पुलिस और नक्सलियों के बीच गोलीबारी शुरू हो गई तो मैं कैसे भी वहां से बच के भाग आया। जब घर आया तो मुझे सब कुछ पता चला कि मेरी पत्नी की मदद करने के लिए कोई आगे नहीं आया, बस आप लोग आए। रघु बताता है कि हमारी पत्नी ने हमारे बच्चे का नाम सिद्धार्थ रखा है, क्योंकि वो आपको कभी भी भूलना नहीं चाहती। जो भी लोग उसके साथ आए थे वो सब अपनी अपनी हैसियत के हिसाब से उपहार के रूप में सिद्धार्थ के सामने खाने पीने का सामान रख देते हैं, क्योंकि वो कैसे भी करके उसको धन्यवाद कहना चाहते थे। गांव के सभी लोग सिद्धार्थ से माफी मांगने के लिए उसके सामने झुक जाते हैं और सभी उसे भगवान जितना दर्जा दे रहे थे, क्योंकि भगवान ही है जो किसी के प्राण बचा सकते हैं, जो कि सिद्धार्थ ने कर दिखाया था। शायद इसीलिए डॉक्टरों को भगवान समान माना जाता है। अब अगले दिन हम देखते हैं कि जो आदमी पहली बार बच्ची लेकर आया था वही दोबारा से अपनी बच्ची लेकर आता है और बताता है कि ये फिर से बीमार हो गई है। उसका फिर से मलेरिया का टेस्ट होता है तो पता चलता है कि उसे दोबारा से मलेरिया हो गया है। बच्ची के पिताजी को भी खांसी हो रही थी तो सिद्धार्थ को शक हो जाता है कि कुछ तो गड़बड़ है, तो वो उनका भी टेस्ट कराता है तो पता चलता है कि उन्हें भी मलेरिया है। आदमी बताता है कि हम कितनी भी कोशिश कर लें लेकिन मच्छरों को खत्म नहीं कर सकते, क्योंकि ये पूरा जंगल एरिया है जिसके चलते हर दूसरे इंसान को मलेरिया हो जाता है। सिद्धार्थ सोचता है कि अगर सभी लोग मच्छरदानी का इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो शायद मलेरिया के मरीजों में गिरावट आ सकती है। अगले दिन सिद्धार्थ फिर से डीएम के पास पहुंच जाता है और डिमांड करता है कि सभी गांवों के सभी घरों में एलएलआईएन बांटे जाएं, तभी मलेरिया होने से लोग बच पाएंगे। एलएलआईएन मतलब लॉन्ग लास्टिंग इंसेक्टिसाइडल नेट, एक ऐसी मच्छरदानी जिसमें कीटनाशक पड़ा होता है और मच्छर अगर उसके पास भी भटकते हैं तो दवाई के कारण मर जाते हैं और ये मच्छरदानी तीन साल तक चल सकती है। तो इसी स्पेशल मच्छरदानी को सभी में बांटने की सिद्धार्थ अपील करता है, पर इसमें खर्चा बहुत आने वाला था, लेकिन डीएम साहब इस काम को करने के लिए मान जाते हैं। अब दो चार टीम बनाई जाती हैं मच्छरदानी वितरण करने के लिए और सभी गांव के हर घर में मच्छरदानी बांटी जाती है ताकि लोग उसका इस्तेमाल करके मच्छरों से बच सकें और मलेरिया होने की संभावनाएं कम हो। मच्छरदानी तो बांट दी गई थी, पर उसका काम क्या है, वो कितनी जरूरी है, ये किसी को बताया ही नहीं गया। तो लोग अपने काम के हिसाब से उसका इस्तेमाल करने लग जाते हैं, जैसे कि मछली पकड़ना, अपने खेत में बाउंड्री की तरह इस्तेमाल करना या झूला बनाकर बच्चों को झुलाना। और इन सभी हरकतों से सिद्धार्थ पूरी तरह से अनजान था और सोच रहा था कि अब सब सही हो जाएगा। सही होता भी है, लेकिन बस कुछ दिनों के लिए। और छह महीने बाद स्वास्थ्य केंद्र का माहौल ही बदल जाता है। हमें देखने को मिलता है कि पूरे स्वास्थ्य केंद्र में लोग बीमार लेटे पड़े हैं और हर जगह लोग मलेरिया से ग्रसित हो चुके थे और लगातार मरीज बढ़ते जा रहे थे। स्वास्थ्य केंद्र में केवल सिद्धार्थ, रवि और नर्स ही थे और वो तीनों पूरी जान लगाकर इस कोशिश में लगे हुए थे कि वो हर मरीज को देख पाएं और उनका इलाज कर पाएं। पर अचानक इतने लोगों के बीमार होने से उनका काम और मुश्किल होता जा रहा था। उड़ीसा के स्वास्थ्य मंत्री कलेक्टर साहब से कहते हैं कि हम इतना पैसा खर्च कर चुके हैं, पर फिर भी मलेरिया के केसेस क्यों बढ़ते जा रहे हैं? चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन हमें इसे रोकना होगा क्योंकि सबकी नजर हम पर है। तो अगर ये केसेस और बढ़ते रहे तो ये हमारी नाकामी होगी। उधर गांव में केसेस बढ़ते ही जा रहे थे और थमने का नाम नहीं ले रहे थे और इतने सारे लोगों को एक साथ बीमार देखकर सिद्धार्थ एकदम हताश हो जाता है कि इतना सब कुछ करने के बाद भी आज ये हालत हो गई और अब भी वो उन सब के लिए कुछ नहीं कर पा रहा था। सिद्धार्थ रवि से कहता है कि मुझे लगा था कि एमबीबीएस करने के बाद मैं मरीजों को बचाऊंगा, पर ऐसा हुआ नहीं। आज के समय में हमारे यहाँ सारी सुख सुविधाएं हैं और सारी टेक्नोलॉजी भी है, पर वो सभी सेवाएं उनके लिए हैं जिनके पास पैसा है, पर जिनको जरूरत है उन्हें तो वो फैसिलिटीज मिलती ही नहीं। यानी कि पैसे नहीं तो सुविधा नहीं और सुविधा नहीं तो जिंदगी नहीं। यहाँ रहकर ऐसा लग रहा है जैसे मैं अपने देश में हूँ ही नहीं। इनके पास ना अस्पताल है ना अस्पताल जाने का साधन, ऐसे तो ये सभी लोग मरते ही रहेंगे। तभी सिद्धार्थ के दिमाग में एक बात आती है कि इन लोगों को जो मच्छरदानी बांटी गई थी शायद इन्होंने उसका इस्तेमाल ही नहीं किया, जिसके चलते मलेरिया फैलता ही चला गया। अगले दिन सिद्धार्थ दोबारा डीएम से मिलता है और कहता है कि हमें एक टीम बनानी होगी जो कि घर घर जाकर बताए कि मच्छरदानी का यूज क्या है और उसके फायदे क्या हैं। अब एक मीटिंग बैठाई जाती है जिसमें कि सिद्धार्थ सभी को समझाता है कि जो मलेरिया वहां फैल रहा है वो कितना खतरनाक है और हमें क्या करना चाहिए जिससे कि इसकी रोकथाम हो सके।
मलेरिया को फैलने से रोकने के लिए जो कुछ भी किया जाना था उस प्रोग्राम का नाम वो दमन रखता है, यानी कि दुर्गामा आंचलारे मलेरिया निराकरण, मतलब उन क्षेत्रों से मलेरिया का नाश करना जहां मलेरिया बुरी तरह फैला हुआ है। सिद्धार्थ की बातों को सीरियस लेते हुए कई सारी टीम बनाकर उन्हें अलग अलग गांव में भेज दिया जाता है, जहां वो सभी को अच्छे से समझा रहे होते हैं कि मच्छरदानी का इस्तेमाल क्या है और कितने लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और कितने नहीं। अब हम देखते हैं कि सिद्धार्थ और रवि रात में गांव जाकर देखने जाते हैं कि लोग मच्छरदानी का इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं, तो पता चलता है कि कई लोग अब भी बिना मच्छरदानी के ही सो रहे हैं। सिद्धार्थ इतनी मेहनत करे डाल रहा था लोगों को जागरूक करने के लिए, लेकिन लोग समझने को तैयार नहीं थे। सिद्धार्थ अगली रात को स्कूल में बजने वाली घंटी ले आता है और उसे जोर जोर से बजाते हुए सबको संदेश दे रहा होता है कि सभी लोग मच्छरदानी का इस्तेमाल करो। ऐसा वो इसलिए कर रहा था ताकि लोगों की नींद पूरी ना हो। अगर सोना है तो पहले उन्हें जागना होगा और जो कहा गया है वो करना होगा, और जब सभी लोग उसकी बात समझ जाएंगे तभी वो चैन से सो पाएंगे। यहाँ तक कि वो उन लोगों की मदद भी कर रहा था जिन्हें मच्छरदानी लगाने नहीं आती। कुल मिलाकर वो लगा पड़ा था मलेरिया को खत्म करने के मिशन में। जो कुछ भी सिद्धार्थ कर रहा था वही वो अपनी सभी टीम को भी करने के लिए कह देता है, यानी कि घंटी और लाउड स्पीकर का इस्तेमाल करके रात में सभी को जगाना और बताना कि मच्छरदानी का इस्तेमाल करो। और उन्होंने टारगेट रखा था कि 21 दिन तक ऐसा करना है ताकि उन्हें आदत पड़ जाए मच्छरदानी लगाने की। ऐसा कई दिनों तक चलता है और इसका असर भी दिखना शुरू हो जाता है, यानी कि अब लोगों ने मच्छरदानी का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था और अब मलेरिया के केसेस भी घटना शुरू हो गए थे। अखबारों और न्यूज चैनल्स में हर जगह मलकनगिरी जिले की खबरें चल रही थीं कि वहां पर जो हालत थी अब तेजी से सुधर रही है और काफी बदलाव देखने को मिल रहा है। ये सारी खबरें देख और सुनकर रवि और नर्स सिद्धार्थ से कहते हैं कि आपसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है और आज हमारे गांव की हर जगह चर्चा हो रही है, वो भी आपकी वजह से। सिद्धार्थ कहता है कि मेरे अकेले के करने से कुछ नहीं हुआ है, इस मिशन की कामयाबी में तुम भी शामिल हो और वो सब भी जिन्होंने हमारी मदद करी इस मिशन को सफल बनाने में। अब हम देखते हैं कि सरकार की तरफ से एक अफसर आता है जिसे काम दिया गया था गांव-गांव जाकर पता लगाना कि जो काम सौंपा गया था वो पूरी तरह से हुआ है या नहीं, और क्या मलेरिया वाकई में घटा है या सिर्फ चर्चाओं में है, और उसे सारी जानकारी लेकर एक रिपोर्ट बनाकर देनी थी, तो वो अपने काम में लग जाता है। ऑफिसर जहां भी जाता सभी लोग सिद्धार्थ की बात कर रहे होते हैं और सभी लोगों से सिद्धार्थ की खूब सारी तारीफें सुनने मिल रही होती हैं। अब ऑफिसर अपनी रिपोर्ट तैयार कर लेता है और अब सभी डिपार्टमेंट के मेन लोगों को बुलाकर एक मीटिंग बैठाई जाती है।
ऑफिसर बताते हैं कि मेरी रिपोर्ट के हिसाब से अभी मलेरिया पूरी तरह नहीं गया है, लेकिन खुशी की बात यह है कि 40 प्रतिशत से कम होकर सिर्फ 4 प्रतिशत ही रह गया है, जिससे कि समझ आता है कि काम तो हुआ है और सबने खूब मेहनत करी है, क्योंकि जहां सड़क नहीं है और कुछ भी व्यवस्था नहीं है वहां आपने इतने कम दिनों में मलेरिया के केसेस को कम कर दिया, तो ये बहुत बड़ी बात है। कलेक्टर साहब कहते हैं कि वैसे तो इस काम का श्रेय सभी लोगों को जाता है, पर शुरुआत सिद्धार्थ ने की थी। सिद्धार्थ खड़ा होकर अपना इंट्रोडक्शन देता है तो ऑफिसर कहते हैं कि मैंने गांव वालों से तुम्हारे बारे में बहुत सुना और सब तुम्हारी इज्जत करते हैं, उनके दिलों में तुम्हारे लिए सम्मान है और वही तुम्हारी असली जीत है। उधर रास्ता खराब है, सड़कें नहीं है, नक्सलियों का भी डर है, फिर भी तुम जैसे जवान डॉक्टर ने ये सब कर दिखाया, तो तुम क्या हमें बताना चाहोगे कि तुम्हें अपनी प्रेरणा कहाँ से मिलती है इतनी मेहनत करने की? सिद्धार्थ कहता है कि मुझे भी विश्वास नहीं हो रहा कि इतना सब कुछ हो गया। कभी नहीं लगा कि जिस जगह से मैं एक ही दिन में वापस आने वाला था उस जगह पर तीन साल बिता दूंगा। सच कहूं तो अगर सरकारी नियमों का कोई डर नहीं होता तो ना तो मैं उस जगह पर जाता और ना कभी उन लोगों के साथ रहने का एक्सपीरियंस होता। और जिस प्रेरणा के बारे में आप जानना चाहते हैं वो बस मेरा इन गांव वालों से लगाव है। जिन पहाड़ों और नदियों और तालाबों पर हम जाना पसंद करते हैं, ये गांव वाले उनकी आत्मा है। पता नहीं मैंने क्या किया और क्या नहीं, मैंने तो बस डॉक्टर होने के नाते अपना फर्ज निभाया, बस और कुछ नहीं। मैंने कहीं पढ़ा था कि एक अच्छा डॉक्टर बीमार को ठीक करता है, लेकिन एक महान डॉक्टर बीमारी को ठीक करता है। मुझे नहीं पता कि मैं कैसा डॉक्टर बनूंगा, लेकिन मैंने खुद से वादा किया है कि एक डॉक्टर होने के नाते मैं अपना फर्ज निभाता रहूंगा। और मुझे आप सभी लोगों के साथ काम करके बहुत अच्छा लगा और मेरे इस मिशन को अपना समझकर उसे कामयाब बनाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सिद्धार्थ अब पोस्ट ग्रेजुएशन भी करना चाहता था ताकि वो और पढ़ाई करके और अच्छा डॉक्टर बने और लोगों की मदद करे, इसलिए अब उसे गांव छोड़कर जाना पड़ रहा था ताकि उसका सफर आगे बढ़ सके। उसे अलविदा कहने के लिए एक सौ इक्यावन गांव के सभी लोग आए होते हैं और सब यही मना रहे थे कि वो कहीं ना जाए बल्कि यहीं रहे। पर सिद्धार्थ को भी अपना भविष्य देखना था और उसे अभी आगे और लड़ाई लड़नी थी, इसलिए वो नहीं रुक सकता था। सिद्धार्थ सभी को अलविदा कहकर नाव में सवार हो जाता है अपने नए सफर की शुरुआत करने के लिए और फिर इसी के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, जो कहानी आपने सुनी वो सच्ची घटनाओं पर आधारित है। उड़ीसा की सरकार ने सच में दमन नाम का एक प्रोग्राम चलाया था जिसका मकसद था मलेरिया को पूरी तरह से नष्ट करना। जो हमें सिद्धार्थ नाम के डॉक्टर दिखाए गए हैं वो असल जिंदगी में भी हैं, जिनका नाम है ओमकार होता।
जो जो फिल्म में कठिनाइयां और चीजें बताई गई हैं सब असल जिंदगी में भी वैसा ही हुआ था और ओमकार जी ने इसी तरह सबकी मदद की थी और मुहिम चलाई मलेरिया को खत्म करने की। ये कहानी 2015 की है, तो उस समय हालात कुछ ऐसे ही थे, पर अब मलकनगिरी जाने के लिए पुल भी बन गया है और सड़कें भी बनना शुरू हो गई हैं, तो इतने सालों में काफी बदलाव आ गया है। बाकी ग्राउंड रिपोर्ट क्या है ये तो बताना मुश्किल है, क्योंकि वहाँ के लोगों से बात करके ही पता चल पाएगा कि अब हालात क्या हैं। तो अगर कोई उड़ीसा का रहने वाला है तो कमेंट करके हमें जानकारी दें कि इतने सालों में वहाँ पर क्या सुधार आया है क्या नहीं। एमबीबीएस की डिग्री खत्म करने के बाद नियम होता है कि विद्यार्थी को एक से लेकर पाँच साल तक किसी ग्रामीण क्षेत्र में काम करना होगा, ताकि वो किसी भी परिस्थिति में मरीज को संभाल सके और चीजों को सीख सके कि बिना फैसिलिटी के भी सब कुछ कैसे हैंडल करना है। जो जो सिद्धार्थ ने किया और सीखा वही सब कुछ सीखने और समझने के लिए ऐसा किया जाता है। ये नियम इसलिए बना क्योंकि नियम बनाने वालों को भी पता है कि डिग्री पाने के बाद एक बार कमाना शुरू कर दिया तो कोई भी ग्रामीण क्षेत्र जाकर काम करना पसंद नहीं करेगा, बल्कि शहर में रहकर ही पैसा छापेगा और आराम की जिंदगी जिएगा। तो बस इसीलिए इसे आवश्यक कर दिया गया ताकि सभी सीखें और जानें कैसे क्या होता है। ओमकार जी ने जहां अपनी पूरी जान लगा दी गांव वालों को जागरूक करने में और उनको सही सेवाएं देने में, वहीं शहरों में तो कई डॉक्टर्स मरीज की ही जान निकालने में पड़े होते हैं। ओमकार जी ने सारी सुख सुविधा त्याग करके वहीं रुककर चीजों को सही करने का फैसला किया, पर शहरों में तो डॉक्टर्स अपना मान सम्मान त्याग करके लूटने में लगे होते हैं। ऐसा नहीं है कि पैसा कमाना गलत बात है या पैसा कमाना ही नहीं चाहिए, पर जिस चीज के लिए आप हो उस काम को ईमानदारी के साथ करो और तब पैसा लो तो अच्छा भी है। बड़े बड़े अस्पताल में चले जाओ तो छोटी सी छोटी दिक्कत का भी दस हजार का बिल बनाकर दे देते हैं। डॉक्टर्स को भगवान का दर्जा दिया जाता है, लेकिन ये भगवान तो पैसे लूट लूट कर हमारे ही प्राण निकालने में लगे होते हैं। बस उम्मीद की जा सकती है कि ओमकार होता जैसे और भी लोग आते रहें जो अपने काम को एक जिम्मेदारी मान के अपना पूरा फर्ज निभाते हैं, और भगवान का दर्जा इन जैसे डॉक्टरों को मिलना चाहिए जो कि निस्वार्थ होकर अपना काम करते हैं और लोगों की जान बचाते हैं। लोगों को विश्वास और अंधविश्वास में फर्क करना आना चाहिए ताकि वो ऐसे झाड़ फूंक करने वाले ढोंगी बाबाओं के चक्कर में ना पड़ें। जानकारी के अभाव में अक्सर लोग इन लोगों के चक्करों में पड़ जाते हैं और ना जाने क्या क्या कर डालते हैं। फिल्म में काफी अच्छे से ये चीजें दिखाई गई हैं कि कैसे लोगों ने सही जानकारी पाकर अंधविश्वास फैलाने वाले लोगों को लात मारकर भगा दिया। कुछ चीजों पर विश्वास करना अच्छा होता है क्योंकि उससे हमें पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, पर हर किसी चीज पर विश्वास करना सही नहीं होता।
इस मूवी से हमें सबसे बड़ी सीख ये मिलती है कि किसी काम को शुरू करने के लिए हमें इस बात का रोना नहीं रोना चाहिए कि हमारे पास तो वो नहीं है, ये नहीं है, बल्कि जो हमारे पास चीजें मौजूद हैं उन्हीं का इस्तेमाल करते हुए काम की शुरुआत कर देनी चाहिए और अपनी पूरी मेहनत और समय उस काम को दो तो कामयाबी भी मिल जाती है। और फिर इसके बाद आप किसी चीज की डिमांड करते हैं तो आपके काम को देखते हुए आपकी डिमांड भी पूरी हो जाती है। तो जो है उसमें ही अच्छा करने की कोशिश करो और फिर बाद में सब कुछ और भी अच्छा हो जाएगा। फिल्म की बात करें तो इस मूवी के जरिए शायद हम पहली बार उड़िया फिल्म इंडस्ट्री से रूबरू हो पाए, वरना ऐसे तो कभी इसकी चर्चा नहीं हुई थी। उड़िया फिल्म इंडस्ट्री से ये पहली फिल्म है जिसकी पूरे भारत में चर्चा हुई और इतनी चर्चा हुई कि इसे हिंदी में भी रिलीज करना पड़ा। इस मूवी ने फिर से साबित कर दिया कि कंटेंट is the king. Daman और कंतारा जैसी फिल्में ये साबित करते जा रही हैं कि अब कलाकार का रुतबा नहीं बल्कि फिल्म की कहानी भी फिल्म को हिट करा सकती है। अब एक्टिंग की बात करें तो इस फिल्म में कोई बहुत बड़े जाने माने कलाकार नहीं लिए गए हैं, बस दो ही मेन कलाकार हैं जो उड़िया फिल्म इंडस्ट्री में पहचाने जाते हैं, जिनका नाम है बबूशन मोहंती और दीपान्वित दास मोहापात्रा। मैं माफी चाहूंगा अगर मेरा उच्चारण सही ना हो तो। बबूशन ने सिद्धार्थ का रोल निभाया है और दीपान्वित ने रवि का। मैंने पहले तो उनकी एक्टिंग नहीं देखी है, पर इस फिल्म को देखकर मैं ये कह सकता हूँ कि दोनों की एक्टिंग काफी नेचुरल देखने को मिलती है और दोनों लोगों ने अपने किरदार को काफी अच्छी तरह निभाया है। और बाकी जितने भी लोग आपको देखने मिले वो वहीं के सारे गांव वाले लोग हैं, तो उन लोगों की भी तारीफ तो बनती है, कितने अच्छे से सपोर्ट किया जिसके कारण ये फिल्म बन पाई। इस फिल्म में ना तो फालतू कॉमेडी है, ना प्यार का एंगल है, ना फाइटिंग सीन है, ना कोई विलन है और ना ही कोई आइटम सॉन्ग। बस सच्चाई है जिससे बिना छेड़छाड़ किए अच्छे स्क्रीन प्ले और डायरेक्शन के साथ फिल्म में दिखाया गया है। ये ऐसी फिल्म है जिसे आप अपने पूरे परिवार के साथ देखने जा सकते हैं और इस मूवी को देखकर आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा। आखिर में बस इतना ही कहना चाहूंगा कि रियल हीरो ओमकार होता का हमारी तरफ से शुक्रिया जिन्होंने इतने अच्छे काम किए, और इस मूवी को बनाने वालों का भी शुक्रिया जिन्होंने उनकी कहानी हमें दिखाई, जिससे कि हमें बहुत कुछ सीखने और समझने को मिला। तो ये था एक्सप्लेनेशन Daman movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही आने वाली वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें, आपके लाइक और कमेंट से मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, बाय बाय और नमस्ते।